नुश्कार मेरे किसान भाईयों, मैं एक किसान हूँ जो पंचकुला का रहने वाला हूँ गाउं नगलबागा में जो की कालका मलोक में पड़ता है यहां मेरे गाउं का मौसम बहुत ही सुहाना है जैसा कि आप देख रहे हो यहां पर पहाड़ी बहुत नजदीक है यहां के मतलगी मौसम अच्छा होने के करनिया सबजियों बड़ी अच्छी फचल होती है सबजियों के लिए हमारी मौसम बड़ा च्छा बताया गया है जैसा कि मैं आपको कहना चाहता हूं कि मैं क्रिशी भिवागे अरिकारें से मिला उन्होंने बिग्यानिकों से मिला उन्होंने मुझे बोला कि यहां पर आप पॉली आउज और नेटा आउस लगाओ फिर उनको मैंने अपनी जमीन दिखाई कि देखो यहां पर पथ्रीली ज कि दो उन्होंने चाहता हूं कि मचे चाहते होगाना कि दोने पॉली यह अपना दो एकड में दो जाठाव में अपना पॉली तो यहां जैसा कि आप देखरें एड़ गया तो मैंने दो जाठारं में यहां पर 2018 मेंने खिरे की फसल ली थी, खिरे की फसल होगाई थी, फसल मतलगी बहुत अच्छी होई, जैसा कि अभी तो हमने जनवरी कहां तक चली, इससे में बंपर फसल होई, यहां कि एस्टिमेटर हमने 700 कमेंटल खिरा, इसमें 700 कमेंटल मतलगी पैदावार होई, जो कि ल बित्री हो गया, और उसके बाद मैंने अपने फारम में उनसे बिगयनिकों से फिर संपर किया, उनसे बोला कि मैं फूलों के खेती करना चाहता हूँ, तो उन्हें बोला कि अच्छा है कि आप गुलाब के खेती करो, जैसा कि मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि मैंने फा कि आप देख रहे हैं कि मैंने यहां पर बिल्कुल अभी मेरे गुलाव की खेती चल रही है इसकी फसल बिल्कुल अच्छी है प्रेदाबर भी अच्छी है और लेकिन करोणा के कारण अब इसका rate में अभी कोई बड़तरी नहीं होई है पर भी मुझे उमीद है कि इसमें अच्छी एवरेज मिलेगी हमें इसलिए अभी करोना की कारण हमारी यहां पर चंडीगड में मंडी है वहां पर अच्छी खासी इसकी सेल है तो जैसा कि अब देख वारे हो कि अभी बिल्कुल गुलाब ओके चर रहा है तो मेरा सभी किसान भाईयों से अग्रे है मैंने बग्यानिकों की सहता से मतलगी जैसे की बैड बनाना ड्रीप करना खाद को उनकी स्लाह से सारा कुछ खुद अपनी लेवर की सहता से सब कुछ काम किया है जैसे कि आप देख वारे हो कि आपर बिल्कुल ड्रीपिंग सिस्टम की आप यहां पर जो इसका आने के स्तान को अब ध्यान में रहत तो इसमें आप कीड़े बीमारीं से बिल्कुल बचा सकते हो जासा कि आप देख रहे हो कि मैंने दो एकडमी बिल्कुल अभी बहु लगा रखा है गulaव जे कि मेरे को अच्छी आमदनी उमीद है कि इच्छी अब बविश्य में अच्छा अंदनी देगा मतलगी अब अभी मेरा सभी किसानों से अगरे है कि आप आम खेती हो जाजा से गेहूं जीरी की बज़ा से आप ये पॉली और नेट और लगाएं तो बहुत ही मेरी सुगेशन है कि बहुत बढ़ी है इसे मेरा बज़ेट भी ठीक रहा और मेरी फसल भी बिल्कुल अच्छी रही है ताकि इसमें कोई जादा नदबाईयों का सेवन करने से कोई फैदा नहीं है, बीमारी जादा है, क्योंकि ये तो बैसे ही ओवरल प्रोफ्टेटेबल है, बिल्कुल, तो मेरा सभी किसानवाईयों से अगरे है कि आम खेटी के बजाए आप पॉलियोज और नेट होज लगाए में धन्यवादी, मुश्कार दोजी